स्वागत सरकारी ITA YouTube चनल पर दोस्ते इस वीडियों बात करने वाले हैं बिहार ITA कैट 2024 एड्मिशन के बारे में आप सबको रैंक काट जारी करने के बाद ओनलाइन कांसलिंग का बेसबरिस इंतजार हो रहा था जिसका डेट पब्लिस कर दिया गया है आप इस नोटिस को देख पाईएगा 17 जुलाई 2024 आज एक डेट में इस नोटिस को पब्लिस किया गया आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इसमें आपको बिहार ITA कैट ओनलाइन कांसलिंग से रिलेटेड आपको इसमें नोटिस दिया गया है कि आप लोग ओनलाइन कांसलिंग कब से लेकर कब तक कर सकते हैं इस नोटिस को आपको वीडियो के डिस्कुसम बोक्स में लिंक दिया जाएगा आप वहाँ से डाउलोड कर पाएंगे अब चलिए बात कर लेते हैं कि आपका ओनलाइन कांसलिंग कब से कब तक किया जाएगा आप यहाँ पर देख पाएगा बिहार आईटीए कैट ऑनलाइन कांसलिंग का जो डेट है आपको यहाँ पर दिया गया है पहले आपको दिया गया है फर्स्ट में कि सेट मैट्रिक्स आपको प्रोवाइट कराया जाएगा वेबसाइट पर 18 जुलाई 2024 को सेट मैट्रिक्स क्या होता है सबसे पहले आपको बता देते हैं सेट मैट्रिक्स में आपको आपके डिश्टिक में आपके ट्रेड में जो आपको ट्रेड चाहिए और आपका जो कैटेगरी है उस कैटेगरी में कितना सीट अबलेबल है ताकि आपके rank के अनुसार पता चल पाए कि आपको ओट्रेड मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा आप लोग set matrix प्रोवाइट करा दिया जाएगा 28, 28, जुलाई 24 को तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं इसके बाद आपको counseling के लिए online मोका दिया जाएगा counseling आप सभी student जिन लोगों का rank card जारी किया गया है आपका rank card में कितना भी rank हो आपका rank card भले ही 500, 100, 200, 1000, 2000, 2000, 3000, जितना भी rank होगा सभी लोग को online counseling करने का मोका दिया जाता है online counseling करते वक्त आपको कोई भी fees payment नहीं करना होता है इसका date देख पाईएगा आप लोग 22 जुलाई से लेकर आप 28 जुलाई तक online counseling कर सकते हैं आपको यहाँ पर date देखने को मिल जाएगा 22 जुलाई से लेकर 28 जुलाई तक आपको यहाँ पर date देखने को मिलेगा इसके बाद यहाँ पर देख पाईएगा कि आपका फर्स्ट राउंड का Allotment Letter कप जारी किया जाएगा तो आप देख पाईएगा 1 अगस्ट को जो आप Online Counseling कराएगे न तो उसका फर्स्ट राउंड का Allotment Letter जारी किया जाएगा 1 अगस्ट 2024 को इसी Allotment Letter के माध्यम से आपको बताया जाएगा तो आपको आने वाले वीडियो में step by step सब समझाया जाएगा यदि आप चैनल पर पहली बार आएगे हैं तो चैनल से जूले रहें आपको हर एक जनकारी बिहार ITA के 2024 एडमिसन से लेटिन सभी जनकारी दिया जाएगा कैसे कैसे प्रोसेस होता है एडमिसन कराने का आपको शमपून जनकारी मिलेगा और उसके बाद आपका first round का allotment later जो है आपका जारी कर दिया जाएगा 1 अगस 2024 को तो उसके बाद जो आप इसके लिए एडमिसन कराने के लिए जाएगा तो आपका admission जो होगा 2 अगस 2024 से लेकर 8 अगस 2024 तक आपका first round के माधियम से आपका admission कराया जाएगा तो आप यहाँ पर देख पाईएगा 6 नंबर में आपको यहाँ पर दिया गया है 2 अगस 2024 से लेकर 8 अगस 2024 तक आपको admission कराने का date यहाँ पर दे दिया गया है तो आप इसमें admission करा सकते हैं यह दि बाइचांस माल लिए किसी काईडिमिशन किसी कारण वस फर्स्ट राउंड में नहीं हो पाया तो उनको परिशान नहीं होना है उनके लिए second counselling का मोगा दिया जाएगा second round का counselling आप लोग online choice feeling 16 अगस 22 से लेकर करा सकते हैं इसका जो है provide कराया जाएगा आपको result 16 अगस 22 से लेकर 20 अगस 22 तक कराया जाएगा आपको second round के लिए कोई भी counselling नहीं करना होता है इसमें आपको sirp or sirp wait करना होता है second round के counselling allotment letter जारी कर दिया जाता है उसके बाद आपका admission कराने के लिए document verification के लिए date जारी किया जाता है जो कि यहाँ पर date देख पायेगा 17 अगस 22 से लेकर 20 अगस 22 तक आप लोग online जो आपका allotment letter जारी किया जाएगा उसको लेकर document verification में जा सकते हैं और पर document verification कराके ITM admission ले सकते हैं आप यहाँ पर date को देख पारे होंगे ठीक है इसके बाद बात कर लेते हैं कि आपको counseling करते होत कौन कौन से document के आउसकता होगी कौन कौन सा document लगेगा उसके बारे में आपको जनकारी दे देते हैं तो counseling कराते होत आपको कोई भी document को आख सकता नहीं है आप जो अपने registration card के माधियम से OTP के माधियम से online counseling करा सकते हैं इसके बाद बात कर लेते हैं कि आपको document भेरपी के सर में कौन कौन सा document देना होगा तो आपको यहाँ पर document का list देखने को मिल जाएगा पहला में दिया गया अधार card यानि कि आपका अधार card का photo copy लगेगा दूसरा में 6 password size का photo copy लगेगा जो आपका admit card पर होगा photo दिया हुआ वहीं आप photo दीजेगा तो अच्छा रहेगा ठीक है आपका admit card photo रहेगा नो वहीं photo दीजेगा तो आपके लिए बहतर रहेगा उसके बाद आपका admit card जो admit card आप ले कर गए थे ITACAT 2024 का exam देने के लिए वह आपका admit card लगेगा और rank card, rank card में आपका लगेगा district wage rank card और एक open merit rank card जारी किया गया है तो इसमें से आपका जो category से जो allotment letter पर rank आया होगा जिसके मानले जे की आप पत्ना district के हैं और पत्ना में ही admission लहना चाहते हैं तो आपका district wage rank card लगेगा लेकिन आप मान लेते हैं की भोझपूर के हैं और पत्ना district में admission लहना चाहते हैं तो आपका open merit rank card लगेगा तो आने वाले वीडियो में हर एक जनकारे दिया जाएगा कि कैसे आपको admission लेना है तो आप जूड़े रहिएगा channel के साथ इसके बाद आपको download कर लेना है अपना hard copy, hard copy क्या कहलाता है तो part A और part B जो होता है जो आपको forum fill up करते वक्त मिला था वो hard copy कहलाता है उसके बाद आपको online counseling करते वक्त जो की आप कीजिएगा 22 तारी को online choice filling counseling कीजिएगा उसमें आपको एक PDF format त्यार करके भेजा जाएगा PDF में तो आप उसे print out ले लेंगे उसके बाद आपको किया जाएगा प्रवाइड प्रविजनल allotment order download किया जाएगा इसका तीन परती लगेगा जो आपका trade मिलेगा जिस trade में आपका counseling कराना है वो trade आप जो choice किये होंगे वो trade आपको provide करा जाएगा तो उसका तीन copy लगेगा जिसे allotment letter कहते हैं इसके बाद सबसे अंती में verification slip और biometric forum लगता है verification slip का दो copy और biometric forum का एक copy लगता है जो कि document verification में ले जाना अनिवार होता है बीना इसका admission नहीं हो पाएगा तो आपको step कैसे कैसे क्या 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 करना है वो आपको संपूर्ण video के माध्यम से बताया जाएग आपको website के पर ले चलते हैं कि website कहां से आपको counseling कराना है online counseling करने के लिए आपको bcc board के page पर आना होगा जो कि counseling कराता है और यहाँ पर देख पाएगा session 24 का portal को launch कर दिया गया है इसका link आपको video के discussion box में बहुत जल प्रवाइड करा दिया जाएगा या तो आप इसका link चाहते हैं online counseling कैसे करना है उसका website खोज रहे हैं तो आप जो है google पर www.sarkariita.in search करके आपको सबसे पहले में ही page दिखाई देगा उस website पर जाकर आपको इसका link प्रवाइड रहेगा आप वहाँ से counseling पेज पर आ सकते हैं इसका link आपको 22 July को आपका इसका link active कर दिया जाएगा ठीक है 22 July 24 को आप देख पाईएगा इस page को active कर दिया जाएगा इसी के माधियम से आपका online counseling होगा counseling जैसे ही start होगा उसका proper video आपको चैनल के माधियम से देख जाएगा वीडियो पसंद आया हो ITA student के साथ share करें धन्यवाद